हेलो नमस्ते, मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं ड्यू सब और आपका यहाँ स्वागत है। और हम लोग प्रीवियस क्लास में पढ़े थे Legal Profession के बारे में, आज मैं वहीं से कंटिन्यू करूँगा और आज हम लोग पढ़ेंगे the Indian Bar Committee 1923। तो इसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। 1923 से कहानी चलेगी। अभी आप 2021 में नहीं है, आप 1923 में चले जाइए। अभी मैं आपको थोड़ा और पीछे ले जाऊंगा। इससे पहले 1923 से पहले हम लोग पढ़े थे the Indian legal Indian legal practitioner act 1879। ये 23 से पहले हम लोग Legal Profession में ये पढ़े थे। तो इसके बारे में तो हम लोग पढ़ लिए हैं, जिसमें आप लोग को याद होगा charter high court, non charter high court के बारे में पढ़े थे। इसके लिए एक, अ, पर्टिकुलर वीडियोज़ है चैनल पे, आप प्लीज़ जाकर वहाँ विजिट करें। देखिए आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग ये दो टॉपिक पढ़ेंगे। तो इस दो टॉपिक में क्या क्या, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे Indian Bar Committee 1923, फिर थोड़ा सा और कहानी आगे बढ़ेगा 1926 का Indian Bar Council Act के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को हम लोग। देखिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि Legal Profession पे एक हमारा प्लेलिस्ट है, आप प्लेस, अ, प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, आपको यहाँ पे काफ़ी सारा वीडियोस है। इस वीडियो से पहले मैंने 6 वीडियोस ऑलरेडी बना रखा है, तो मैं थोड़ा फास्ट बोलूँगा क्योंकि टाइम का थोड़ा ज़्यादा भाग जाएगा नहीं तो। तो आप प्लीज़ जाके ये वीडियोस को देखिए, इस तरह से कुछ नज़र आएगा आपको वीडियोस। और मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, जब आप वीडियोस को देख रहे हैं ना तो आप थोड़ा सा पिक्सल बढ़ा ले तो आपको देखने में अच्छा लगेगा। आप 1080 में देखो, 1080 में आप देखोगे ना तो आपको क्लियरली दिखेगा भी। और मैं स्क्रीन पे लिख रहा हूँ तो ज़्यादा आपका नेट भी जाने वाला नहीं है। थोड़ा मन करे तो ईयरफोन लगा ले तो और भी अच्छा आवाज़ आएगा, क्योंकि मैं माइक यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो थोड़ा प्र-, आवाज़ का प्रॉब्लम हो सकता है, पीछे, अ, डॉग वॉग का आवाज़ आ रहा हो तो आप प्लीज़ मैनेज कर लेना, बट पढ़ाई अच्छे से होगा, ये भी गारंटी है मेरा। तो चलो काफ़ी बातें हो गई, अब स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला टॉपिक क्या था हमारा, सबसे पहला टॉपिक था हमारा, क्या था टॉपिक, जल्दी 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 बताओ, जल्दी बताओ। तो देखो हम लोग आज क्या पढ़ेंगे कि हमारा Indian Bar Committee, ठीक है, फर्स्ट Indian Bar Committee कैसे क्रिएट हुआ, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं, रेड में ले लेते हैं। कमेटी के बारे में पढ़ेंगे। ये, ये कमेटी कब बना था, Indian, Indian first bar committee ये बना था 1923 में, अभी जस्ट हम लोग पढ़े। ये कहानी थोड़ा सा और पीछे चलेंगे तो यहाँ से स्टार्ट होगा। ये कहानी स्टार्ट होता है 1921 में।
ठीक है, उस टाइम एक इलाहाबाद कोर्ट में, जो अभी प्रयागराज हो गया, इलाहाबाद कोर्ट में एक वकील थे जिनका नाम था मुंशी ईश्वर सरन। ठीक है, इनके नाम पे काफ़ी सारा कॉलेजेस भी है अभी इलाहाबाद में। तो ये काफ़ी बड़े लॉयर थे उस टाइम में, और ये उस टाइम इंडियन गवर्नमेंट को रिकमेंड किए थे कि इंडिया का भी बार हो, मतलब इंडियन बार हो, ये रिकमेंड किए थे। ये बात है 1921 का। तो फाइनली 1923 में क्या होता है, 1923 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है ये एक Indian Bar Committee बनाती है। आप इसको ध्यान रखना, Indian Bar Committee का क्रिएशन होता है 1923 में। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक Indian Bar Committee बनाती है और इस बार कमेटी के चेयरमैन बनते हैं एडवर्ड चैमियर। ठीक है, एडवर्ड चैमियर, थोड़ा मेरा प्रोनाउंसिएशन के साथ पंगा है तो आप प्लीज़ देख लेना अपने हिसाब से। एडवर्ड चैमियर को इस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया और इस कमेटी में टोटल कितने मेंबर्स थे आप पहले इसको देख लो। इस कमेटी में टोटल नाइन मेंबर थे, नौ मेंबर थे, जिसमें कि चार बैरिस्टर होते थे, एक अटॉर्नी और एक सिविलियन और तीन रिप्रेजेंटेटिव वकील, वकील बार से तीन रिप्रेजेंटेटिव थे। टोटल देखोगे तो नाइन आएगा। तो नाइन का मान लो ये कमेटी बना, ठीक है, इसमें टोटल नाइन लोग हैं, ठीक है, ये टोटल नाइन लोग हैं और इसके हेड कौन है, ये एडवर्ड कैमियर साहब इनके चेयरमैन हैं। ठीक है, और देखो इस कमेटी का प्राइमरी फोकस क्या था, इस, इस कमेटी का मेन था कि उस टाइम जो वकील्स होते थे ना, वकील्स और बैरिस्टर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस होता था। तो इस डिफरेंस को रिमूव करना, इस डिफरेंस को ख़त्म करना मेन इसका पर्पस था। ठीक है, आप इसको प्लीज़ ध्यान रखिएगा। इसका मेन पर्पस ये था, मेन फोकस क्या था इस कमेटी का, इस कमेटी का मेन पर्पस था ये जो वकील और ये जो बैरिस्टर के बीच में जो डिस्टिंक्शन था ना, इसको ख़त्म करना इसका मेन फोकस था। अब देखो आखिर ये जो बना था, ये कमेटी क्यों बना था भाई, कुछ ना कुछ रिकमेंड करने के लिए बना था ना। तो अब इस कमेटी के द्वारा क्या-क्या रिकमेंडेशन आया इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे। थोड़ा मैं फास्ट चलूँगा, प्लीज़ आप थोड़ा मैनेज कर लेना। देखो ये जो रिकमेंडेशन था इसमें क्या सब रिकमेंडेशन था इसके बारे में देखो। सबसे पहले रिकमेंडेशन ये था कि एक यूनिफॉर्म पॉलिसी लाया जाए, ठीक है, और ये यूनिफॉर्म पॉलिसी सारे हाई कोर्ट अडॉप्ट करेंगे। उस टाइम जितने सारे हाई कोर्ट थे, जितने सारे उस टाइम हाई कोर्ट थे, सब एक यूनिफॉर्म पॉलिसी अडॉप्ट करेगा ऑल ओवर इंडिया में। अब ये यूनिफॉर्म पॉलिसी क्या था, थोड़ा आप इसको देखिए।
उस टाइम उस टाइम आपको जहाँ तक पता होगा काफ़ी सारे लीगल प्रैक्टिशनर होते थे, जैसे कि वकील्स होते थे, मुख्तार होते थे, प्लीडर्स होते थे, अटॉर्नी होते थे, सॉलिसिटर्स होते थे, ठीक है, बैरिस्टर होते थे। तो कितने सारे लीगल प्रैक्टिशनर थे। लेकिन इन कमेटियों का रिकमेंडेशन क्या था कि एक यूनिफॉर्म पॉलिसी हो सारे हाई कोर्ट में। और इनका क्या कहना था कि ये सारे जितने सारे मैं कैडर आपको बता रहा हूँ ना, ये सारे कैडर को ख़त्म कर दिया जाए, सिर्फ एक कैडर को रखा जाए, और वो किसको रखा जाए, वो एडवोकेट्स को रखा जाए, ठीक है। एक सिंगल कैडर को रखा जाए, किसको, वो एडवोकेट्स को रखा जाए, और ये सारा कैडर जो है इसको क्या कर दे, ख़त्म कर दे, ठीक है। ऐसा रिकमेंडेशन किसका था, इस कमेटी का। और ये कमेटी का क्या नाम था, जल्दी बताओ, वन टू थ्री, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, नहीं बताओगे मैं भी नहीं बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं। आप प्लीज़ <laughs> इन सब बातों को थोड़ा सा देखो, मैं बीच में ऐसे करूँगा क्योंकि मुझे नींद आने लगेगा, नहीं तो I am sure आपको भी नींद आने लगेगा। तो मैं बीच में थोड़ा सा ना आपको ऐसे पूछता रहूँगा, तो आप थोड़ा सा कंसस रहेंगे। और बीच बीच में ज़रूरत होता है ऐसे थोड़ा रूमर आएगा तो पढ़ने में मन लगेगा, है ना। तो हाँ, देख रहे थे हम लोग कमेटी का क्या क्या रिकमेंडेशन आया। तो ये सारे कैडर को ख़त्म करके सिर्फ एक कैडर को रखा गया, किसको, एडवोकेट्स को। आप इसको प्लीज़ ध्यान रखना। इसके बाद एक बात और क्या रखा गया उस टाइम, देखो हाई कोर्ट होते थे, सपोज कर लो यहाँ तीन हाई कोर्ट है, तो इस हाई कोर्ट के जो भी वकील्स होंगे ना, इस हाई कोर्ट के सॉरी जो भी एडवोकेट्स होंगे उसको अलाउ करा जाए दूसरे हाई कोर्ट में भी प्रैक्टिस करने के लिए। तो इसका रिकमेंडेशन क्या था इस कमेटी का कि एडवोकेट को ये अलाउ करा जाए कि एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में वो प्रैक्टिस कर सके, ठीक है। और मैंने आपको पहले ही बताया ये जो वकील्स थे, वकील्स, बैरिस्टर, ये सबको एबॉलिश कर दिया गया, ठीक है, और सिर्फ ओनली वन कैडर करा गया एडवोकेट्स। आप प्लीज़ इसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> इसके बाद देखो, एक मिनट, एक मिनट, हम्म, एक मिनट थोड़ा और ऊपर ले लेता हूँ। हाँ, एक हाई कोर्ट के जो एडवोकेट्स थे इसको अदर हाई कोर्ट में, जस्ट मैंने आपको बताया कि अदर हाई कोर्ट्स में प्रैक्टिस करने के करने के लिए इनको अलाउ कर दिया गया। और जो एडवोकेट्स पहले हाई कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं करते थे अब उनको प्रैक्टिस करने भी दे दिया गया। तो देखो, और इस कमेटी का क्या रिकमेंडेशन था, इस कमेटी का रिकमेंडेशन था कि हर एक ये देखो यहाँ पे ये जो बार काउंसिल है ना, इनका क्या रिकमेंडेशन था हर एक हाई कोर्ट के लिए। ईच सपोज कर लो ये एक हाई कोर्ट है, एक हाई कोर्ट ये है और एक हाई कोर्ट ये है। तो इनका कहना था कि हर एक हाई कोर्ट के लिए उसका खुद का एक बार काउंसिल हो, ठीक है, हर एक हाई कोर्ट का उनका खुद का एक बार काउंसिल हो। और ये क्या रिकमेंडेड कर रहे थे ये कमेटी कि ये जो बार काउंसिल होगा ना, हर एक हाई कोर्ट का अपना खुद का जो बार काउंसिल होगा, इसके पास कुछ पावर भी होना चाहिए। अब ठीक है चलो पावर होगा तो कुछ देखने का पावर होगा ना भाई, तो इनके पास जो पावर हो वो किस चीज़ का पावर हो, कोर्ट में जो एडवोकेट्स का एडमिशन होगा, कोर्ट में जो एडमिशन के लिए जो क्वालिफिकेशन होगा एडवोकेट का, ये तय करने का, इससे रिलेटेड, इस रिलेट, इससे रिलेटेड मैटर के लिए रूल्स बनाने का पावर किनके पास दे दिया जाए, बार काउंसिल के पास होना चाहिए। ऐसा किस कमिटी का रिकमेंडेशन था, तो इस कमिटी का, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना, Indian Bar Committee का ऐसा रिकमेंडेशन था कि हर एक बार काउंसिल के पास पावर होना चाहिए qualification and admission of the person to be advocate in concern high court, ठीक है, इसको ध्यान रखना। इसके अलावा इस बार काउंसिल के पास एक चीज़ का और भी पावर होना चाहिए, लीगल एजुकेशन का। जैसे आज तुम लोग LLB आप लोग कर रहे हैं ना, हम लोग जैसे वकील्स हैं, इनसे रिलेटेड जो भी प्रोफेशनल कंडक्ट होता था एडवोकेट्स का, और जो भी उसे उससे रिलेटेड डिसिप्लिन होता था, लीगल एजुकेशन से रिलेटेड जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन होगी, ये भी सारा कुछ कौन देखेंगे, बार काउंसिल ही देखेंगे, ठीक है, ऐसा करा गया। अब थोड़ा सा और हम लोग आगे चलते हैं, तो अब हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में, Indian Bar Council Act. देखो रिकमेंडेशन आ गया ना, कौन सा रिकमेंडेशन कब आया था, ध्यान रखना, ये कैमियर कमेटी, ये जो चैमियर कमेटी थे, ये रिकमेंडेशन कब देते हैं भाई, ये रिकमेंडेशन दिए थे 1923 में, ठीक है, 1923 में दिए। और अभी कब की कहानी पढ़ रहे हैं हम लोग, अभी कहानी पढ़ रहे हैं हम लोग 1926 की। देखो जब रिकमेंडेशन आया तो उस टाइम जो हमारा लेजिस्लेचर था, लेजिस्लेचर पता नहीं इनके पास पावर होता है law बनाने का, लेजिस्लेचर के पास पावर होता है, आई थिंक पता होगा आप लोगों को। तो जब ये कमिटी का रिकमेंडेशन आया 1923 में, तो उसके बाद जो हमारा लेजिस्लेचर था उस टाइम 1923 में जो ब्रिटिश लेजिस्लेचर था वो एक एक्ट लाया, उसका क्या नाम रखा गया, Indian Bar Council Act 1926, ठीक है। जैसे अभी फार्म बिल आया, फार्म एक्ट आया, ये भी एक्ट है, इसमें कुछ ना कुछ तो है। तो ये जो Indian Bar Council Act है ये इनएक्ट होता है 26 में, 1926 में। तो देखो अब इस एक्ट में क्या-क्या था, अब एक्ट आएगा तो भाई इसमें कुछ ना कुछ तो होगा ना। तो इसमें क्या था इस एक्ट में, 1926 का एक्ट में इस एक्ट में ये था कि हर एक बार काउंसिल के लिए कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करा गया, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। और हर एक बार काउंसिल को पावर प्रोवाइड किया गया। क्या प्रोवाइड किया गया? पावर। आप इसको ध्यान रखना, हर एक बार काउंसिल को पावर प्रोवाइड किया गया। देखो Legal Profession था, Legal Profession में और भी ज़्यादा उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए, कॉन्सोलिडेट मतलब होता है to make something more stronger, तो जो इस टाइम Legal Profession था ना, इसको और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर करने के लिए, इसमें रेगुलेट करने के लिए बार काउंसिल को पावर दिया गया। किसके द्वारा पावर दिया गया, जल्दी बताओ। अभी जस्ट मैंने बताया आपको, आपसे मैं ऐसे पूछता रहूँगा बीच बीच में। अभी जस्ट मैंने आपको बताया, देखो यहाँ से मैं यहाँ से यहाँ ले लेता हूँ line. Indian Bar Council Act 1926 power देता था बार काउंसिल को to consolidate and regulate legal profession, ठीक है, इसको ध्यान रखना। और बार काउंसिल को एक पावर और दिया गया कि आप हाई कोर्ट से कंसेंट लेके आप रूल्स भी बना सकते हो। हाई कोर्ट से कंसेंट लेके आप रूल्स भी बना सकते हो। आप सवाल है रूल्स बना सकते हो तो किसके लिए बना सकते हो? तो जो हाई कोर्ट के एडवोकेट्स होंगे ना, उसके राइट्स एंड ड्यूटी से रिलेटेड आप रूल्स बना सकते हो। उसके अलावा जो लीगल एजुकेशन होता था एंड एग्जामिनेशन से रिलेटेड आप रूल्स बना सकते हो, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर मैं बता रहा हूँ, और ये एक्ट जो है 1926 का जो एक्ट है, ये एक्ट दो ग्रेड जैसे कि वकील्स एंड प्लीडर को इमर्ज कर देता है, मर्ज कर देता है एक क्लास में, और उसका क्या नाम था, एडवोकेट्स, ठीक है। अब 1926 के बाद ये जो पहले वकील्स होते थे प्लीडर, अब खत्म हो गए, अब ये लोग सारे क्या बन जाएँगे, एडवोकेट्स बन जाएँगे। प्लीज़ आप इसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ेंगे, ठीक है। और यदि आपको मेरा वीडियोस पसंद आ रहा है, आप यदि मेरे वीडियोस को देखते हैं, और भी काफ़ी सारे वीडियोस मैंने बनाया, यदि आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, जो एक दो रुपया, पाँच रुपया, बीस रुपया, जो आपसे हो सके, यदि आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे यहाँ पे कर सकते हो। और मैं नेक्स्ट वीडियोस में यदि आप मुझे पेमेंट करते हो, आप मुझे सपोर्ट करते हो, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप प्लीज़ मेरे को एक स्क्रीनशॉट भेज देना अपना नाम के साथ Instagram पे, तो मैं नेक्स्ट वीडियोस में आपका यहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है। और यहाँ तक देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ आप यदि चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन होगा नीचे यार, उसको भी दबा लेना, तो मैं नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियोज़ डालूँगा तो तुम्हें मिलेगा। <clears throat> तो यहाँ तक देखने के लिए, लास्ट तक पूरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ये मेरा इंस्टा आईडी है, आपको यदि कोई भी प्रॉब्लम हो, क्वेरीज हो, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, आप यदि कहीं फंस जाते हो, लीगल से रिलेटेड, कोई ज़मीन का झगड़ा हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो आपको लीगल से रिलेटेड, तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आपको जवाब दूंगा। मैं फॉलो करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, कोई क्वेरीज हो तो मैं यहाँ पर डेफिनेटली आपका सॉल्व करूँगा। अभी जितना मैंने पढ़ाया इसका यदि आपको नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये Telegram चैनल है एड्यू सब करके, यहाँ भी मिल जाएगा, और नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो प्लीज़ आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।